गाइस आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं ArrayDeque के बारे में। अब ये ArrayDeque क्या है और ArrayDeque को क्यों बनाया गया है, सबसे पहले इस बारे में बात करेंगे। उसके बाद हम लोग इस बारे में बात करेंगे कि ये जो ArrayDeque class है हम इसको किस तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं अगर हम Java में ArrayDeque को इस्तेमाल करना चाहते हैं तो। तो सबसे पहले ArrayDeque क्या है, सबसे पहले क्योंकि इसमें एरे का नाम आ गया, इसका मतलब there is some sort of involvement of array, ठीक है। किस तरह का इन्वॉल्वमेंट है एरे का इसमें, देखो इसमें एरे का इस्तेमाल होता है, ठीक है। अगर आप एक साधारण एरे का इस्तेमाल करते हो, अगर मैं कहूँ कि यार एक एरे है जिसमें थ्री सेवन नाइन और वन ये डालना है, ठीक है, तो आप कहोगे कि ठीक है थ्री डलेगा पहले, सेवन डलेगा, नाइन डलेगा, वन डलेगा, और इस एरे की जो लेंथ है वो करीब चार हो जाएगी, ठीक है, करीब क्या है इनफैक्ट एग्जैक्टली चार हो जाएगी, ठीक है। और अपने अपने ब्लॉक्स में तीन सात नौ और एक, ये इस तरह से एक दो तीन चार ज़ीरो वन टू थ्री इस इंडेक्स पर रहेगा, ठीक है। लेकिन अगर मैं कुछ इस तरह की रिक्वायरमेंट आप लोग के सामने रखूँ, मैं कहूँ यार मुझे एक एरे चाहिए, आप कहोगे ठीक है जी ले लो एरे, ठीक है, थोड़ा शायद बड़ा ही आप बनाओ एरे क्योंकि आपको पता नहीं है कितने साइज़ का मुझे चाहिए। मैं कहूँगा यार मुझे एक एरे चाहिए, और उसके बाद मैं आप लोगों से कहूँगा कि ये जो एरे मुझे चाहिए ना, मैं इसको बड़ा करता रहूँगा, छोटा करता रहूँगा, यानी कि मैं यहाँ से इंसर्शन करता रहूँगा, मैं इसको आई लिख देता हूँ इंसर्शन को, यहाँ से डिलीशन करता रहूँगा, यहाँ पर मैं डी लिख देता हूँ। मैं इस एंड से भी इंसर्शन करना चाहूँगा और इस एंड से भी डिलीशन करना चाहूँगा। अगर आप कहोगे यार ये कैसी अजीब सी बात है, तो मैं आपको समझाऊं कि ये किस तरह की अजीब सी बात है। मान लो मेरे पास थ्री और सेवन है, ठीक है, अब मैं मान लो यहाँ से इंसर्ट करना चाहता हूँ, यानी कि इस एंड से, ये वाले एंड की बात कर रहा हूँ मैं, तो मैं कुछ इस तरह से बना दूंगा। मैंने नाइन को राइट साइड से इंसर्ट कर दिया। अब मान लो मैं वन को लेफ्ट साइड से इंसर्ट करूँ तो ये कुछ ऐसा दिखाई देगा, वन थ्री सेवन नाइन, ठीक है। इस तरह के इंसर्शंस और इस तरह के डिलीशंस को ArrayDeque की सहायता से आप लोग कर सकते हो। अब आपके पास एक बहुत ही ऑब्वियस सा सवाल होगा कि यार अगर ArrayDeque को हम लोग इंप्लीमेंट कर रहे हैं तो एरे का साइज़ कितना रहेगा, हम कितना बड़ा एरे बनाए कि यार हम दोनों साइड से उसको जो है इंसर्शन कर सकें, और हम लोग जो एरे बना रहे हैं उसमें जब पहली बार इंसर्शन कर रहे हैं वो कहाँ पर करें। तो ये सारे जो सवाल हैं इनकी आप लोगों को बिल्कुल भी कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। क्यों नहीं? क्योंकि ArrayDeque इंटरनली एक एरे बनाता है, ये इंटरनली एक ऐसा एरे बनाता है जो कि ऑलरेडी ऑटोमेटिकली आप लोगों के लिए इन सब चीज़ों का ध्यान रखता है। आपको बस उसको इतना बताना है कि मैं स्टार्टिंग से इंसर्ट करना चाहता हूँ, ये एक एरे को मेंटेन करेगा और उस मेंटेन्ड एरे के अंदर अगर उसको रिसाइज करना पड़ गया एरे तो ये ऑटोमेटिकली रिसाइज करेगा अपने आप, अपनी इंटेलिजेंस से ये क्या करेगा कि आपके एरे को मेंटेन करके रखेगा।
आपको बताने की ज़रूरत नहीं है कि कौन से एरे की कौन से इंडेक्स पे आपको एलिमेंट डालना है। आप तो बस ये बताओगे कि यार मुझे इस साइड से इंसर्ट करना है या इस साइड से इंसर्ट करना है। अगर आपने कह दिया इस साइड से इंसर्ट करना है तो आपका ArrayDeque जो है कुछ ऐसा दिखाई देगा। अगर 1379 है लेटेस्ट से और आपने 10 इंसर्ट करना है लेफ्ट हैंड साइड से तो वो 10 1379 दिखेगा। लेटेस्ट से 5 आपको राइट हैंड साइड से इंसर्ट करना है तो 5 यहाँ पर आ जाएगा। अब ये डेटा एक्चुअल में किस एरे में कौन सी इंडेक्स पर मेंटेन किया जाएगा, ये सवाल आप लोगों को टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है इन सब बातों की। ये ऑटोमेटिकली ArrayDeque करता है। तो ArrayDeque को हम यूज़ इसीलिए करते हैं कि यार ये सारे जो टेंशन है, ये सारी जो हेडेक है, ये आपके बिहाफ पे ले लेता है और आपको जो है एक क्लीन ArrayDeque जो है एक डेटा स्ट्रक्चर प्रोवाइड करता है, आपको कुछ मेथड्स प्रोवाइड करता है और उन मेथड्स की सहायता से आप ये सारे काम कर सकते हैं। ठीक है, कुछ मेथड्स इसके एक्सेप्शन थ्रो करते हैं, कुछ मेथड्स नहीं करते हैं। इस बात का क्या मतलब है, चलो यार चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर, जावा के डॉक्स को खोलेंगे। हमने ArrayDeque तो समझ लिया कि क्यों यूज़ करते हैं, क्या इसका इंपॉर्टेंस है। अब DQ क्यों कहते हैं इसको? DQ इसलिए कहते हैं क्योंकि DQ की फुल फॉर्म होती है डबल एंडेड क्यू। ठीक है, क्यू क्या होती है? क्यू एक डेटा स्ट्रक्चर होता है जिसमें कि आप लोग को अगर डिलीट करना है, क्यू का मतलब होता है जैसे कि आप लोग मान लो टिकट लेने जा रहे हो, ठीक है, आप इन व्यक्तियों को देख सकते हो, यहाँ पर ये कुछ व्यक्ति खड़े हुए हैं, ठीक है, 1 2 3, ये तीन लोग खड़े हुए हैं। अगर ये क्यू में खड़े हुए हैं तो किसी भी इंसान को लगना है क्यू में तो इसके पीछे लगेगा, ठीक है, यहाँ पर आएगा एक नया इंसान, ठीक है। और कोई भी इंसान अगर जाएगा, यानी कि अगर मान लो इसको टिकट लेना है, अब इसका नंबर है नेक्स्ट, तो ये यहाँ से हट जाएगा, ठीक है, और उसके बाद ही जो है कोई दूसरा इंसान यानी कि ये वाला जो है इसका नंबर आएगा। तो सबसे पहले इसका नंबर आएगा, उसके बाद इसका नंबर आएगा, फिर इसका नंबर आएगा। तो इंसर्शन हम लोग पीछे से करते हैं, डिलीशन हम लोग आगे से करते हैं, यानी कि यहाँ से डिलीशन करते हैं इस एंड से और इंसर्शन इस एंड से करते हैं, ठीक है। इसे क्यू कहते हैं। डबल एंडेड क्यू में क्या होता है, हम कहीं से भी कर सकते हैं इंसर्शन और डिलीशन, इसलिए इसको डी क्यू बोला जाता है, ठीक है। सो बेसिकली आप कुछ ऐसा समझ लो, एक एरे है, एक एरे को मेंटेन किया जा रहा है और उस एरे में हम लोग इंसर्शन आगे से भी कर सकते हैं, डिलीशन भी आगे से कर सकते हैं और इंसर्शन पीछे से भी कर सकते हैं और डिलीशन भी पीछे से कर सकते हैं, ठीक है। कुल मिला के बात ये है, एरे में कहाँ पर किस इंडेक्स पर क्या चीज़ स्टोर होगी, हमें इस चीज़ की टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, जावा ऑटोमेटिकली इन सब चीज़ों को हैंडल करता है। Let's go to the Java docs और देखते हैं कि ArrayDeque क्लास कैसे इस्तेमाल करते हैं। सो गाइस, अब हम लोग चलेंगे ArrayDeque की डॉक्यूमेंटेशन की तरफ। तो मैं यहाँ पर लिखूंगा जावा 14 डॉक्स, और जावा 14 डॉक्स लिखने के बाद मैं ज़रा यार इंटेलिजे आइडिया को फायर कर लेता हूँ, क्योंकि जितनी देर में मैं यहाँ पर डॉक्स स्क्रॉल करूँगा ना, मेरा इंटेलिजे आइडिया खुल जाएगा। मेरे सिस्टम में तेज़ है, बट ये एक अच्छा आइडिया रहता है हमेशा अगर आप लोग चीज़ों को पैरेलली करें। एपीआई डॉक्यूमेंटेशन में जाऊँगा और यहाँ पर मैं ArrayDeque लिख दूंगा, ठीक है। तो इसको खुलने देते हैं और ArrayDeque लिखते हैं। क्लोज़ करूँगा इसको, वापस से खोलूँगा क्रोम को, ArrayDeque।
U E U E, let me search, यार देखता हूँ क्या हो रहा है ये। ArrayDeque, मैंने स्पेलिंग गलत लिखी है मुझे मालूम है, but let me search it again. मैंने एरे लिखा, डी ई लिखा और ये देखो D E Q U E, D E Q U E is the spelling. यार मैंने स्पेलिंग मिस्टेक्स काफ़ी करी हैं पास्ट में भी यार, कोई बात नहीं, स्पेलिंग से कुछ नहीं होता, ध्यान रखना चाहिए। अब यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे कि ArrayDeque को इनिशियलाइज करेंगे। तो यहाँ पर देखो ArrayDeque को हम कुछ इस तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये हमारा वीडियो नंबर कौन सा है जल्दी से पहले ये देख लेते हैं और उसके बाद मैं यहाँ पर ArrayDeque क्लास बनाऊंगा। ये हमारा नाइन्टी थर्ड वीडियो है गाइस। तो यहाँ पर राइट क्लिक करके मैं न्यू में जाऊँगा और उसके बाद जावा क्लास में जाने के बाद मैं लिखूँगा सी डब्ल्यू एच अंडर स्कोर और उसके बाद मैं लिखूँगा ninety three underscore array D E Q U E dot Java, ठीक है। शिफ्ट एंटर दबाऊंगा, मेन लिखूंगा, उसके बाद एंटर मारूंगा और यहाँ पर मैं क्या करूँगा, ये सब करने के बाद मैं कुछ इस तरह से आ, नीचे स्क्रॉल करूँगा और यहाँ पर देखूँगा कि इसके पास कौन-कौन से कंस्ट्रक्टर्स हैं। तो देखो सबसे पहले तो यहाँ पर एक बेसिक सा कंस्ट्रक्टर दिया हुआ है जो कि कंस्ट्रक्ट करता है एक एम्प्टी ArrayDeque को with an initial capacity of 16, ठीक है। 16 की इनिशियल कैपेसिटी जो है वो रखता है ये जो ArrayDeque है। अब देखो एक बात हम लोग को यहाँ पर समझनी होगी, जो एरे होता है वो हमेशा उसकी एक कैपेसिटी होती है, ठीक है। अगर 16 का एरे बन गया तो उसमें 17वां एलिमेंट नहीं डल सकता, अगर 20 का एरे बन गया तो उसमें 21वां एलिमेंट नहीं डल सकता। ये सारी चीज़ें हमें ध्यान में रखनी है। बट अगर हम लोग इसको एक इंटीजर आर्ग्यूमेंट देते हैं तो ये क्या करेगा कि ये इसकी जो कैपेसिटी है यानी कि इतने एलिमेंट्स ये होल्ड कर पाएगा। तो देखो यहाँ पर initial capacity sufficient to hold specified number of element, ये हमने उसमें भी देखा था, क्या कहते हैं एरे लिस्ट में, ठीक है। एरे लिस्ट में भी सेम चीज़ थी, ठीक है। तो अभी मैं यहाँ पर क्या करूँगा, सिर्फ ArrayDeque बनाऊँगा। यहाँ पर लिखूँगा ArrayDeque और उसके बाद मैं लिखूँगा यहाँ पर इंट। अच्छा, जैसे मैंने यहाँ पर आप लोग को एरे लिस्ट के लिए करके दिखाया ना, सेम टू सेम आप लोग को करना है। Array, array list integer A one बिल्कुल वैसे ही करना है जैसे मैंने बताया। तो यहाँ पर मैं इंटीजर लिखूँगा और उसके बाद मैं लिखूँगा A D one is equal to new array D Q और उसके बाद मैं यहाँ पर ऐसे लिख दूँगा। अब मैं यहाँ पर ए डी वन के जो मेथड्स हैं वो एक्सेस कर सकता हूँ। For example dot add, dot add मैंने 6 लिखा अगर, तो देखो यहाँ पर ये ऐड हो जाएगा। अब मैंने अगर A D one dot add दोबारा से लिखा, मान लो 56 लिखा और इसको सेमी कॉलन दबाया, अब यहाँ पर देखो मैं इसको जैसे ही रन करूँगा, आप लोग देखना कि ए डी वन में ऐड हो जाएगा। इनफैक्ट राइट क्लिक रन करना पड़ेगा और मुझे system dot out dot print L N भी करना पड़ेगा। तो मैंने जिस तरह से यहाँ पर एल लिस्ट में किया था जो जो चीज़ें, वो सारी चीज़ें मैं यहाँ पर भी कर सकता हूँ, ठीक है। तो मैं यहाँ पर इसको एक्सेस तो कर ही सकता हूँ, उसी के साथ साथ मैं यहाँ पर इसको प्रिंट भी कर सकता हूँ। तो मैं यहाँ पर देखो इसके सारे मेथड्स देख लेता हूँ पहले, और इसके मेथड्स देखने के बाद मैं उनको यूज़ करूँगा। तो देखो ऐड हमने देखा, इंसर्ट कर देगा at the end of the queue, ठीक है। ऐड ऑल क्या करेगा, add all all of the specified elements, all of the elements in the specified collection at the end of the D queue, ठीक है। तो यहाँ पर एट द एंड जो है सारे के सारे एलिमेंट्स को इंसर्ट करेगा अगर मैंने कोई कलेक्शन दे दिया बीच में तो, ठीक है। ऐड फर्स्ट है और ऐड लास्ट है, ठीक है। अच्छा, अगर इसको प्रिंट करना है तो हम किस तरह से प्रिंट कर सकते हैं। अब यहाँ पर मेरे पास कुछ मेथड्स हैं जैसे कि गेट फर्स्ट, गेट लास्ट। अब अगर इसमें मैं गेट फर्स्ट को रन करूँगा, आप लोग यहाँ पर देखो मैं लिखूंगा डॉट गेट फर्स्ट, तो ऑब्वियसली मुझे सिक्स दिखाएगा क्योंकि मैंने इसको, अ, सबसे पहले इसमें सिक्स को ऐड किया, फिर फिफ्टी सिक्स को ऐड किया, तो गेट फर्स्ट में मुझे ऑब्वियसली सिक्स दिखाना चाहिए और दिखा भी रहा है, ठीक है। गेट लास्ट अगर मैं करूँगा, गेट लॉस्ट नहीं गेट लास्ट, ठीक है, इसको मैं रन करूँगा तो देखो फिफ्टी सिक्स आना चाहिए। अच्छा, अगर मैं यहाँ पर एक और चीज़ ऐड करता, लेट अस से नाइन ऐड करता, मैं रन करता इसको, तो देखो सिक्स और नाइन आ गया, पहला सिक्स उसके बाद नाइन, ठीक है। तो गेट फर्स्ट गेट लास्ट करने पर मुझे सिक्स और नाइन मिल रहा है, ठीक है। और अगर मैं यहाँ पर कुछ ऐसे कर दूँ A D one dot add last, और मैं यहाँ पर लेट से सिक्सटी सेवन कर दूँ या फिर ऐड फर्स्ट कर दूँ, ऐड लास्ट, ऐड तो ऐड लास्ट में ही करता है, तो अगर मैं ऐड फर्स्ट कर दूँ तो आप लोग देखो यहाँ पर सिक्स तो पहले से था यार, नाइन भी मैंने ऑलरेडी यूज़ कर रखा है, फाइव करता हूँ मैं, मैं इसको रन करूँगा और यहाँ पर देखो फाइव और नाइन, ठीक है, फाइव और नाइन। तो फाइव जो है यहाँ पर, अ, वो जो है ऐड गेट फर्स्ट में आ रहा है क्योंकि मैंने यहाँ पर ऐड फर्स्ट करके फाइव इसको कर दिया है ऐसे। तो इसके सारे मेथड्स यार बिल्कुल उसी तरह है जिस तरह हमने एरे लिस्ट को यूज़ किया, जिस तरह हमने कलेक्शंस फ्रेमवर्क की और classes for example link list वगैरह को यूज़ किया, एकदम एग्जैक्टली सेम है एकदम। आपको बस मेथड्स वगैरह को देखना है और मेथड्स वगैरह को देखने के बाद आप लोग जो है अपना काम कर सकते हो इसको यूज़ करके, ठीक है। अब देखो यहाँ पर डॉक्यूमेंटेशन बहुत अच्छी तरह से दी हुई है, एक एक चीज़ यहाँ पर लिखी हुई है, आ, आप लोग जैसे कि यहाँ पर देख ही सकते हो। मैंने यहाँ पर डॉक्यूमेंटेशन खोल रखी है सामने। मैं यहाँ पर आप लोग को बताना चाहता हूँ कि ये जो, आ, हमारी, आ, ArrayDeque है वो इम्प्लीमेंट करती है डी क्यू इंटरफेस को, और डी क्यू इंटरफेस के कुछ मेथड्स से आप लोगों को मिलवाना चाहता हूँ। Add first, offer first, add last, offer last, ये सब इंसर्ट करते हैं, ठीक है। ऐड फर्स्ट, लास्ट वाला लास्ट में इंसर्ट करेगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखो कॉलम बना हुआ है, इंसर्ट फर्स्ट में करना है तो ये मेथड यूज़ करो या फिर ये मेथड यूज़ करो, इन दोनों में से कौन सा यूज़ करें। अगर एक्सेप्शन थ्रो करवानी है तो ये यूज़ कर लो, और अगर नहीं करवानी है, सेफली करना है आप लोग को, अगर नहीं भी हो पाया तब भी अगर आप लोग कुछ ऐसा चाहते हैं कि यार एक्सेप्शन थ्रो ना हो तो आप ये ऑफर फर्स्ट को इस्तेमाल कर लो, ठीक है। तो बेसिकली आप क्या करते हो, आप ऑफर करते हो फर्स्ट एलिमेंट का इंसर्शन, अगर नहीं हो पाया तो ये वाला एक्सेप्शन थ्रो करेगा और ये वाला नहीं करेगा, ठीक है। सो बेसिकली रिमूव में भी यही चीज़ है, remove first, poll first, poll first जो है वो एक्सेप्शन थ्रो नहीं करेगा, रिमूव फर्स्ट जो है वो एक्सेप्शन थ्रो करेगा, एंड सो ऑन यार, ठीक है। अब get first, peek first, get last, peek last, ये आप यूज़ कर सकते हो एग्जामिन करने के लिए, यानी कि अगर आप लोग को चाहिए फर्स्ट एलिमेंट या लास्ट एलिमेंट, ठीक है। तो ये सारे के सारे मेथड्स हैं। अब अगर आप कोई ऐसे इंसान हो जो कि क्यूज़ को बहुत ज़्यादा यूज़ करते हो, लेट अस से आप लोग कुछ ऐसी चीज़ यूज़ करते हो जिसमें आपको क्यू इंटरफेस का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करना है, तो it will be worthwhile कि आप लोग इस पेज को पढ़ें बैठकर, ठीक है। लेकिन जनरल जावा यूज़र्स के लिए जितना मैंने बताया उतना काफ़ी है। और अगर आपको फ्यूचर में कभी यूज़ करनी भी पड़ जाती है क्यू या array queue, sorry ArrayDeque, तो आप आराम से इस इंटरफेस के बारे में पढ़ सकते हैं, क्यू इंटरफेस के बारे में पढ़ सकते हैं। यानी कि कलेक्शन फ्रेमवर्क में जो चीज़ आपको जब ज़रूरत है पड़े, आप लोग यहाँ पर उसको यूज़ कर सकते हैं। मैं तो हमेशा से कहता हूँ यार कि आप लोग बिल्कुल भी डॉक्यूमेंटेशन को छोड़ें ना, डॉक्यूमेंटेशन से अपना बहुत अच्छा रिश्ता बना कर रखें और सिंटैक्स को रटने वाले काम जो है वो बिल्कुल ना करें, क्योंकि यार सिंटैक्स को रटने वाले आप लोग काम करोगे ना तो आप लोग कहीं नहीं जा सकते, आप आगे नहीं बढ़ सकते। सिंटैक्स आप एक लिमिट तक ही रट सकते हो, लेकिन डॉक्यूमेंटेशन को समझना कि कैसे देखना है, इन सब चीज़ों की समझ रखना आप लोगों को अनलिमिटेड इन्फॉर्मेशन का एक्सेस दे देती है। सो, अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही गाइस। अगर आप लोगों ने ये प्लेलिस्ट एक्सेस नहीं करी है अभी तक भी तो उसको कर लेना एक्सेस, यहाँ क्लिक करके इसको बुकमार्क ज़रूर करना, यहाँ क्लिक करके इसको सेव ज़रूर कर लेना। बाय द वे आप में से तेरह लाख लोगों ने इसको एक्सेस किया। I am very happy कि आप लोगों को ये कोर्स पसंद आ रहा है और जितना भी पॉजिटिव फीडबैक आप लोग दे दें यार, मेरे दिल को बहुत खुशी मिलती है। Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.